ठीक है जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब हम coding करके देखेंगे कि pca यानी कि principal component analysis को किस तरीके से कोड किया जाता है। और अगर मैं यहाँ पे pca को चेक करें कि किस लाइब्रेरी के थ्रू और कैसे हम इसको coding करके अपने फीचर्स को चेक कर सकते हैं और उनकी बेस पे किस तरीके से फीचर्स को सिलेक्ट करना है। ये दो चीज़ें हम आज करेंगे ताकि हमारा साथ के साथ काम जो है निमटता जाए। तो let's start with that. सबसे पहला काम आपने जो करना है that is related to कि आपको पता होना चाहिए कि pca जो है किस तरीके से आपका शो होता है। फॉर एग्जाम्पल मैं यहाँ पे पहले एक कोड जो है आपके सामने रखता हूँ, then we will see together. यहाँ पे चेक करें, हमने pca डीकम्पोजिशन से निकालना है। कौन सी डीकम्पोजिशन? यानी कि फ्रॉम scikit learn decomposition से pca इंपोर्ट कर लिया, principal component analysis, right ji. Now from sklearn dot data set हमने आयरस का डेटा यहीं से लोड किया। आप एस एन एस से भी कर सकते हैं, डजेंट मैटर। Then हमने मैटप्लॉटलिब, ये तीन लाइब्रेरीज हमने इंपोर्ट की। यहाँ पे आयरस का डेटा आ गया, ठीक है। आयरस के डेटा के ऊपर हमने क्या करना है, we will see that. Let's say we want to reduce the data to two dimensions, सही है। हमने क्या किया, pca बनाया दो कंपोनेंट्स के साथ, सिर्फ कि मुझे सिर्फ पीसी वन और पीसी टू दे दो, राइट जी, समझ आ गई बात की। Then fit and transform the data, कैसे PCA डॉट फिट ट्रांसफॉर्म इकट्ठा लगा दिया। ये जो स्टार्ट में काफी लोग कहते थे ना कि पहले फिट लगाना चाहिए फिर ट्रांसफॉर्म लगाना चाहिए, how does it work, तो आप फिट एंड ट्रांसफॉर्म इकट्ठा लगा सकते हैं, ठीक है। आयरस के डेटा पे हमने लगा दिया। Now we will see कि क्या होता है। Now we can plot the first two principal components. कैसे बनाया, pca जीरो वाला एंड pca वन वाला, ठीक है। आयरस डॉट pca के अंदर ये सारी चीजें पड़ी हुई हैं क्योंकि हमने एक ऑब्जेक्ट के अंदर उसे स्टोर कर लिया। कलर हमने दे दिया उसके टारगेट का। टारगेट क्या है आपको पता है, क्लासेस जो हैं आयरस की स्पीशीज इस डेटा के अंदर, ठीक है। हमने first principal component and second कह दिया। आप इसको पीसी वन पीसी टू भी कह सकते हैं, to be on the safe side, तो इसमें कोई बड़ा मसला नहीं है। ये मैंने आपको यहाँ पे बना दिया। अब मुझे बताएं जरा कि इस तरीके से ज्यादा वेरिएशन है या इस तरीके से ज्यादा वेरिएशन है, एक्स एक्सिस पे ज्यादा है या वाई पे ज्यादा? अगर आप गौर करें तो।
ऑब्वियसली एक्स एक्सिस पे ज्यादा वेरिएशन है। क्यों ज्यादा है आपको समझ आ रही है ना कि क्लासेस जो हमारे पास आई थी वो बड़ी एक वेरिएशन है। विद इन अ क्लास जो वेरिएशन होगी वो थोड़ी थोड़ी होगी, सारी बात है वो भी कि पेटल लेंथ, सेपल विड्थ और so on and so forth, ये आपके पास आ जाता है। अब हमें इससे तो ये अंदाजा हो गया कि हमारे पास प्रिंसिपल कंपोनेंट 0 और 1 यानी कि 1 एंड 2 जब हमने ड्रॉ किए तो ये आया। अगर मैं यहाँ पे इसी के नीचे अपना प्रिंसिपल कंपोनेंट 1, अ, 2 एंड 3 ड्रॉ करूं तो क्या होगा? लेट्स सी, आपको क्या लगता है कि ये ड्रॉ होंगे या नहीं? लेट्स सी, मैं जानबूझ के ये चीज पूछी है कि 2 एंड 3 ड्रॉ करने पे क्या होगा। Error, index 2 is out of bound and index 1 and 2 within size. Reason ये है कि हमने यहाँ पे दो प्रिंसिपल कंपोनेंट बनाए थे। अब देखते हैं बन गया जी। अब चेक करें, ये मैंने 2 और 3 को यहाँ पे ड्रॉ किया है, आपको कोई पॉइंट ऑफ व्यू ऐसा नजर आ रहा है जो क्लासेस को डिफर कर सके? कुछ समझ आई पॉइंट ऑफ व्यू क्यों हमने लिया था? ये वो पॉइंट है 2 एंड 3 जिसके ऊपर देख के हम नहीं अंदाजा लगा सकते कि ये कैसे डिफर कर रहा है। दैट्स हाउ pca वर्क्स। जो मैक्सिमम आपका लाइन है वो PC1 की होती है, मैक्सिमम वेरिएशन की, 2 की नहीं होती उतनी, ठीक है। अगर मैं यहाँ पे चलें, मैं ये उल्ट करता हूँ, यहाँ पे 1 लिखता हूँ, यहाँ पे 0 लिखता हूँ, मैं रिवर्स कर रहा हूँ PC1 को और PC2 को, ठीक है। लेट्स सी, मैं यहाँ पे करता हूँ P C, uh, sorry, PC2, PC1। अब चेक करें, आपके PC1 पे ही ज्यादा आपकी वेरिएशन है, जो मेन चीज मैंने आपको बताई थी, ठीक है। अब मैं इसको वैसे अंडू कर देता हूं। अब मैं आपको दिखाता हूं कि क्या हमारे पास सीन बन क्या रहा है यहाँ पे, ठीक है। आयरस अंडरस्कोर pca, ये कुछ इस तरीके से हमारे पास एक अरे बन रही होती है हर एक डेटा की बेस पे, ठीक है। और ये किस चीज को शो कर रहे हैं, ये सारी की सारी आपके पास वैल्यूज हैं pca के अंदर। अगर मैं आपको आयरस डॉट pca के फंक्शंस चेक करें यहाँ पे, फॉर एग्जांपल मीन, तो आपको इस तरीके से mean and so on and so forth भी पता चल जाएगा। यानी कि हर क्लस्टर के आपको सेंट्रॉइड्स वगैरह यहाँ पे मिल सकते हैं। So there are endless opportunities out there. The next thing is कि ये तो चलो हमने कर लिया, आयरस डॉट pca वगैरह हम फाइंड आउट कर लेते हैं। सेकंड चीज मुझे ये बताएं, अगर हम आयरस की बजाय कोई और डेटा यूज करें तो आप pca एनालिसिस उसका कर सकते हैं अभी? इज इट इजी? चलें फिर टिप्स के डेटा पे सेम एनालिसिस करके दिखाएंगे जरा मुझे।
पीसी वन और पीसी टू को ड्रॉ करके क्या आपको वेरिएशन नजर आती है या नहीं आती टिप्स के डेटा पे। टिप्स के डेटा पे कीजिएगा और डिस्कॉर्ड के चैनल के अंदर अभी भेज दीजिएगा। खुद से कोड करेंगे तो अच्छा आ जाएगा। चलिए मैं भी आपके साथ साथ यहाँ पे करता हूँ।
Import pandas as pd. अगर आप अपना करते हैं तो करते जाएं, no issue. NumPy, matplotlib, sklearn, मैं seaborn भी करूंगा, import seaborn as sns, pca से पहले from sklearn dot pre-processing standard scaler and label encoder, ये दो मैं कर लेता हूँ। Sklearn है ये, डिकम्पोजिशन pca कर लिया और लेट्स सी। तो ये पहले हमने कर ली लाइब्रेरीज, सेकंड पे हम डेटा लोड करते हैं, लोड द डेटा, इसके अंदर सिंपली टिप्स करेंगे, is equal to S N S tips हो गया, ये डेटा लोड हो गया। डेटा लोड करने के बाद हम करते हैं अब प्री प्रोसेस। प्री प्रोसेसिंग के लिए सिंपली हम करेंगे, अच्छा इनकोडिंग भी कर सकते हैं और हम स्टार्ट से और स्केलिंग भी कर सकते हैं। तो हम स्टार्ट करते हैं इनकोडिंग से कैटेगोरिकल डेटा की। तो मैंने क्या किया, यहाँ पे simply L E is equal to label encoder कर दिया और उसके बाद सेट कर लिए cat features, categorical feature set कर लिए। यहाँ पे हम लिखते हैं tips dot select data type, जिनकी हमारे पास कौन सी है, कैटेगरी। तो अगर ऐसे करें sex smoker day and time, ये आनी चाहिए चार। लेट्स सी अगर वो आती हैं तो मैं सिर्फ इसे चेक करने के लिए साथ साथ रन भी करता हूँ। Sex smoker day and time, चार चार वही हैं कैट फीचर्स में। अब इनको हम इनकोड करते हैं लेबल इनकोडिंग के थ्रू, फॉर फीचर्स इन, किसमें, कैट फीचर्स के अंदर फॉर लूप लगा के सभी पे एक दफा ही चला देंगे। टिप्स के features is equal to L E dot fit transform tips के फीचर्स, ठीक हो गया, ओके। तो हमारे पास ये डेटा लेबल इनकोड हो जाएगा। फिर हमने करना है स्टैंडर्डाइज द डेटा, स्केलर, और स्केलर का हम कर देंगे जो हमारे पास डेटा है टिप्स का सारे का सारा। तो यहाँ पे स्केलिंग भी कर दी हमने, ट्रांसफॉर्म भी कर दिया, इनकोड एंड स्केल दोनों कर दिए, ठीक है। अब इसके बाद अगला काम हम क्या कर सकते हैं, pca अप्लाई कर सकते हैं।
उसके लिए हम क्या करेंगे, PCA is equal to component अपने बता देने कितने रखने हैं। तो यहाँ पे आ, मैं फिलहाल कंपोनेंट कोई नहीं बताता, सिंपली इसको जाने देते हैं जितने भी बनते हैं। फिर हम क्या करेंगे, pca ट्रांसफॉर्म कर देंगे, फिर ट्रांसफॉर्म कर दिया टिप स्केल्ड पे, यानी कि स्केल्ड डेटा पे करना है, क्योंकि हमने कैटेगोरिकल को इनकोड कर लिया था, इस वजह से पहले कैटेगोरिकल किया, फिर पूरे के पूरे डेटा को स्केल कर दिया based on the categories as well, ठीक है, क्योंकि सारे का सारा डेटा न्यूमेरिक हो गया था यहाँ पे, राइट। अब यहाँ पे हम pca को बनाया, ठीक है, उसको फिट ट्रांसफॉर्म कर दिया। नाउ प्लॉट करते हैं हम वेरिएंस रेशियो। तो उसके लिए स्टार्ट में हम फिगर साइज एक रख लिया दस बाई छः का, और हम प्लेन वेरिएंस रेशियो मार्कर जीरो कर देते हैं। लेट्स डू दिस, क्या बनता है इसका एरर, यहाँ पे प्रॉब्लम है, सो नमपाई की हुई है। Now we can show based on the numpy np dot cumsum, yes this should work. ये हमारे पास आ रहा है जनाब वेरिएंस की रेशो। हम इसको plt dot x label भी कर सकते हैं, नंबर ऑफ कंपोनेंट्स, और plt dot y label पे हम ले आते हैं cumulative explained variance, plt dot title भी कर लेते हैं। कंपोनेंट्स। तो हमने हर एक कंपोनेंट का हमारे पास जो एक्सप्लेन्ड वेरिएंस है कमुलेटिव उसका, मतलब सभी के सभी का कैलकुलेट करके वो हमारे पास यहाँ पे आ रहा है, and then we can see that. On the other side if we plot same thing, और यहाँ पे बल्कि इसके साथ ही अगर हम अपनी लोडिंग्स को भी यहाँ पे प्रिंट कर दें तो दैट वुड बी ग्रेट। इसका मैं कोड ही कॉपी पेस्ट कर देता हूँ ताकि हमारे लिए इजी हो जाए। हमने यहाँ पे एक डेटा फ्रेम बनाया कंपोनेंट्स का और उनको ट्रांसफॉर्म कर दिया, ठीक है। कॉलम्स उसके हमने बता दिया पीसी की बेस पे, और नंबर ऑफ कंपोनेंट्स हमने बता दिए कितने हमारे पास टोटल नंबर ऑफ कंपोनेंट्स हैं, और इसको फिर लोडिंग करके देखते हैं। So this is how you can see कि हर पीसी के अंदर हर वेरिएबल की कितनी कंट्रीब्यूशन है, ठीक है, समझ आ गई। इसकी बेस पे आप सिलेक्ट कर सकते हैं। Let's make it little bit bigger.
अब ये हमारे पास PC one two three four five six seven, यानी कि पूरे के पूरे डेटा का हंड्रेड परसेंट सात पीसीज के अंदर देखा जा सकता है, पूरी की पूरी वेरिएशन। ठीक है, अगर हम यहाँ पे चेक करें, ये टोटल आपके पास इसकी पीसी वन की टोटल आपके पास क्या है, वेरिएशन है। अब कौन से कंपोनेंट की बेस पे किसमें कितनी आ रही है variation, we can see now. Total bill, tip, sex, smoker, day and time. जारी बात है ये तो हमारे पास जो है वो कैटेगोरिकल वेरिएबल है, इस वजह से इनकी स्केलिंग जो है उस, उस हिसाब से हो रही है। साइज यहाँ पे हमारे पास, तो आप यहीं से अंदाजा लगा लेंगे कि किसकी ज्यादा इंपॉर्टेंस है पीसी वन के अंदर। अगर आप गौर करें एक होटल चला रहे हैं तो टोटल बिल के बगैर गुजारा है नहीं ना, गुजारा किसी भी डेटा का टोटल बिल के बगैर। सो इसका मतलब है आपके तकरीबन 57% के करीब जो वेरिएशन है टोटल वो पीसी वन के अंदर टोटल बिल की वजह से है। फिर दूसरी जारी बात है टिप की वजह से। तो आप इस तरीके से अपना डेटा जो है उसको परसेंटेज देख के चेक कर सकते हैं कि यार पीसी वन का कितना रोल है और किस वेरिएबल का कितना रोल है उसमें, पीसी टू में, पीसी थ्री में, पीसी फोर में। और जिसकी कम परसेंटेज वैल्यू हो इसके अंदर, यानी कि role of that particular variable, उसको आप वहां से निकाल सकते हैं to reduce the dimensionality. It's up to you. लेकिन ये एनालिसिस इस वजह से नहीं होता कि आप उसको निकाल दें। ये बेसिकली हमने पॉइंट ऑफ व्यू देखे दो, और एक पॉइंट ऑफ व्यू में किसका ज्यादा हाथ है उसकी बेस पे हम फीचर्स को सिलेक्ट कर लेते हैं, यानी कि weight of that exact variable inside the variation caused in PC one. ठीक है, समझ आ गई किस, किस तरीके से हम चेक करते हैं। तो ये बेसिकली लोडिंग्स का ये मकसद होता है कि weight of that specific variables towards the PC one या पीसी टू या so on and so forth. तो मेरे ख्याल से यहाँ से आपको अंदाजा जो है वो सारा हो जाएगा। बहरहाल जारी बात है, आप अगर प्लॉट और भी करना चाहें तो you can do a lot of things here, और जिसकी बेस पे आप अंदाजा लगा सकते हैं कि किस तरीके से ये सारा कुछ प्लॉट होता है। मैं आपको एक और एग्जांपल दे देता हूँ। अच्छा, फिर कॉन्टिन्यूस का ज्यादा परसेंटेज का रोल होगा, जो दूसरी चीजें हैं we will see that later on. अब यहाँ पे आपको पता है कि टोटल बिल, टिप और साइज, इन तीनों का रोल आ रहा है यहाँ पे। अब हम इन तीनों का आपस में रिलेशन देखने वाले हैं, ठीक है। And you will have a figure like this one. ये मैं कोड आपको भेज दूंगा जस्ट टू शो यू, क्योंकि ये प्लॉट ही है बेसिकली पीसी का। यहाँ पे चेक करें, हमारे पास जो कलर है वो ये शो कर रहा है मेल है या फीमेल।
स्मोकर यस और नो जो शो कर रहा है वो है आपकी शेप, गोल या दूसरी, ठीक है। और आपने यहाँ पे PC1 and PC2 ड्रॉ कर लिए अपने। आपको कोई फर्क नजर आ रहा है खास तौर पे ये पूरे डेटा के अंदर? खिचड़ी सी बनी लग रही है ना, based on the shape and based on the colour, क्या ख्याल है? ऐसा हो रहा है ना? सो, इस वजह से हम क्या करते हैं, इसी डेटा के अंदर we can draw some vectors something like this, और ये कंपोनेंट्स की बेस पे होते हैं। अब आपको कोई अंदाजा हो रहा है टोटल बिल का, टिप का और साइज का क्या रोल है आपस में? अगर आप गौर करें कि टोटल बिल और टिप इनकी वेरिएशन तकरीबन सेम सेम डायरेक्शन में जा रही है। थोड़ा सा फर्क तो होता ही है, जाहिर बात है, ड्यू टू देयर वैल्यूज, लेकिन अगर टोटल बिल ज्यादा होगा तो टिप भी ज्यादा हो रही है, राइट? इसका मतलब है टिप और बिल इन दोनों को आप रिमूव नहीं कर सकते इसमें, क्योंकि दोनों का रिलेशन है यहाँ पे पॉजिटिव है। अब तीसरी चीज रही साइज, तो क्या आप साइज को रिमूव कर सकते हैं? अगर गौर करें तो टोटल बिल और साइज का लिंक बन रहा है, कम है लेकिन बन रहा है अगर आप गौर करें, क्योंकि एक डायरेक्शन में चलो एक दूसरे के ऊपर तो नहीं चढ़े, लेकिन समहाउ अराउंड 0.2% यानी कि आर स्क्वायर की वैल्यू अगर इन दोनों की काउंट की जाए, so you can have an idea total bill और साइज का क्या कोरिलेशन है। तो अगर लेकिन आप pca के अंदर भी चेक कर सकते हैं कि ये कोरिलेशन है, टोटल बिल की वजह से टिप तो बढ़ रही है, साइज की वजह से भी टोटल बिल बढ़ रहा है और टिप पे कोई खास इतना फर्क नहीं पड़ रहा बेस्ड ऑन द डेटा, ठीक है। So you can have an idea कि यार किस तरीके से ये सारा कुछ इस यहाँ पे काम करता है। अब आप क्या है, जारी बात है ये डिफरेंट कलर्स वगैरह तो दे सकते हैं इनको, लेकिन आप वेक्टर्स इजीली ड्रॉ कर सकते हैं। और ये वेक्टर्स कहाँ से निकले, ये बेसिकली जो आपका pca है ना उसके अंदर से आपके कंपोनेंट्स हैं। pca के अंदर भी कंपोनेंट्स होते हैं कि कौन कौन से कंपोनेंट्स आपके यहाँ पे मौजूद हैं, यानी कि pca एनालिसिस के जो जो की टर्म्स हैं वो हमारे पास यहाँ पे आ जाने थी, जिसे हम आइगन वैल्यू या आइगन वेक्टर वगैरह बोलते हैं। आपने नहीं कुछ प्लॉट करना, आप सिंपल रिलेशन भी उनका प्लॉट कर सकते हैं, समथिंग लाइक दिस। तो आपको पता चल जाता है कि यार अच्छा किस चीज का ज्यादा रोल है, ठीक है। अब मुझे एक और बात बताएं, ये वाली डायरेक्शन टोटल बिल की राइट साइड पे जा रही है, इसका मतलब क्या है? इसकी डायरेक्शन इस तरह है, एक्स एक्सिस पे चेंज हो रही है। इससे हम क्या अंदाजा लगा सकते हैं यहाँ पे?
कि total bill within the data ज्यादा चेंज हो रहा है और इसका ज्यादा हाथ है इनसाइड पीसी वन। समझ आई बात की? टिप का भी हाथ है क्योंकि ये इस साइड पे तो जा रहा है राइट साइड पे, लेकिन ये ऊपर को भी जा रहा है, इसका भी हाथ है but it's less than total bill in PC one. समझ आ रही बात की, जो डायरेक्शन की बात की थी। अब बात करते हैं साइज की। साइज जो है बेसिकली वो ये नहीं हमने कहना कि ये नीचे को डिक्रीज कर रहा है, वी कैन से कि वो राइट साइड पे जा रहा है, but on the other side जो पीसी टू है ना उसके और इसके दरमियान ज्यादा फर्क है और साइज की ज्यादा कंट्रीब्यूशन है, एंड पीसी वन में भी साइज की ज्यादा कंट्रीब्यूशन है इफ यू लुक क्लोजली। ठीक है, अब इसी चीज को अगर हम ऊपर जाएं अपने पीसी वन और पीसी टू की लोडिंग्स में चेक करें, ये चेक करें फिफ्टी परसेंट, फिफ्टी सेवन और फिफ्टी थ्री। ठीक है, इन तीनों का ज्यादा हाथ है। सेक्स का भी हाथ है, मेल है या फीमेल है, इसका भी हाथ है, लेकिन एटीन परसेंट। फिर स्मोकर है या नॉन स्मोकर है, कोई इतना फर्क नहीं पड़ता, क्या पड़ता है? नहीं ना पड़ता। और दूसरी चीज डे और टाइम का, जाहिर बात है हमारे पास ये अगर इनके स्क्वायर लिए जाएं तो हमें पता चल जाता है कि ट्वेंटी एट है और इसकी वैल्यू फिफ्टीन है। So we can actually square लेने के बाद इसका अंदाजा हम लगा सकते हैं कि कौन कौन सी वैल्यू कैसे कैलकुलेट की जा रही है, क्योंकि हमने इसे स्केल किया है डे को और टाइम को, इस वजह से उसकी वैल्यू जो है वो चेंज कर गई है। ठीक है, उसका हाथ जो है वो कम हो गया। अब पीसी टू में जाते हैं, यहाँ पे टोटल बिल का इतना रोल नहीं है, टिप का ज्यादा है और साइज का ज्यादा है। क्यों, मैं आपको अभी दिखाता हूं। क्योंकि उनकी डायरेक्शन वाई एक्सिस पे वेरी कर रही है। गौर करें, टिप की वाई एक्सिस की तरफ वेरी नहीं कर रही, यहां से यहां तक नहीं हो गई, टोटल बिल की नहीं कर रही वेरी वाई एक्सिस पे, तो इस वजह से उसका परसेंटेज कम है। ठीक है, तो ये चीजें आप जरूर याद रखिएगा। मैं यहाँ पे आपको दोबारा से एक्सप्लेन कर देता हूँ जो पॉइंट मैं क्लियर करना चाह रहा हूँ कि ये देखें, यहां से अगर मैं आपको टिप का बताऊं तो ये यहां से इतना चेंज हो रही है। अगर आप गौर करें ये वाला पॉइंट, अगर डिस्टेंस इन दोनों पॉइंट्स का लें, ऐसे ही है, वाई एक्सिस की बात करें तो, तो इसका मतलब है टिप जितनी वाई में चेंज हो रही है, दैट शोज कि पीसी टू के अंदर इसकी लोडिंग यानी कि इसका ज्यादा कंट्रीब्यूशन है वाई का, वाई के अंदर। टोटल बिल जो है ये यहां से यहां गई है, इसका मतलब है इसका कम रोल है वाई के अंदर, यानी कि पीसी टू के अंदर।
अब आते हैं साइज की तरफ। साइज यहां से तकरीबन यहां तक आया है, तो इसका मतलब है कि इसका भी हाथ है पीसी टू के अंदर, बेस्ड ऑन द डायरेक्शन। समझ आ गई बात की? और यही चीज तो हमें स्टार्ट में लोडिंग ने बताई थी ना। अगर मैं दोबारा से ऊपर जाऊं तो यहां पे चेक करें, यहां पे तो छब्बीस साइज है, तेरह जो है टोटल बिल है जो बहुत कम है, और सत्रह टिप है, ठीक है। तो इसका मतलब यह है कि वेरिएशन कितने प्रिंसिपल कंपोनेंट में किस फीचर की ज्यादा है, आप उसकी बेस पे देख सकते हैं। अब आप गौर करें कि विदाउट दीज वेक्टर्स आपको समझना मुश्किल हो रहा था ना, यहाँ पे क्यों मुश्किल हो रहा था? यू कैन सी कि आपको कोई अंदाजा ही नहीं लग रहा। तो ये जो हमने चीज यहाँ पे ड्रॉ की है, actually this is depicting the whole data set. सही है? कुछ समझ आ गई बात की? जो हमने वहां पे पीसी वन पीसी टू की लोडिंग में देखा, वो यहाँ पे हम लोडिंग को प्रिंट कर रहे हैं। और ये लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन यही है, आपके पूरे डेटा को एक लाइन में फिट करके हम शो करवा रहे हैं। बाकी जो पीसी वन पीसी टू की तो है ही linear transformation, but the data is like this. और अगर आप गौर करें ना पॉइंट्स को, तो आपके पॉइंट्स भी इसी तरह जा रहे हैं, ऊपर को, नीचे को, साइड को, इधर उधर को। ये चेक करें, ठीक है। So you can have an idea कि किस तरीके से ये बन रहा है, ठीक है। ये पूरे का पूरा डेटा है और हर फीचर का उस हिसाब से हमने एक वेक्टर ड्रॉ कर लिया है। And this is how you can show the data. अब अगर बात की जाए बड़े डेटा सेट की, तो अब मैं आपको दिखाता हूँ यहाँ पे डायमंड के साथ क्या हाल होता है। जो मैंने आपको बोला था ना कि बड़े डेटा सेट में मुश्किल होता है काम, डायमंड्स के डेटा सेट पे काम करते हैं। एंड इफ वी सी, कुछ इस तरीके से हो जाना डायमंड का डेटा। तो आपने परेशान नहीं होना कि ये तो खिचड़ी बन गई, खिचड़ी बननी है। यही तो pca का मकसद है कि सारा का सारा एक जगह पे आ जाए। आपने बल्कि खुश होना है because you can have an idea कि किस तरीके से पूरे का पूरा डेटा यहाँ पे हम चेक कर सकते हैं based on the vectors. Vectors यहाँ पे भी हैं, लेकिन आपको वो नजर नहीं आ रहे, टेबल वगैरह ये सारी चीजें यहाँ पे हैं डायमंड के डेटा सेट की। और डायमंड का डेटा क्या है मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ अगेन। ये है डायमंड का डेटा और ये रहा जी इसका प्लॉट। ये है डायमंड का data, carat, cut, colour, clarity, depth, table, price, X Y Z, P C one, P C two, and here you go. तो आपको इन चीजों से मकसद है बेसिकली। समझ आ गई बात की? पीसी वन में कौन से इंपॉर्टेंट है? एक्स वाई जी। इसका मतलब क्या है? सिंपली दो टोक अल्फाज के अंदर वो वेक्टर जो एक्स एक्सिस के पैरेलल हैं और वो चेंज कर रही है उनकी वैल्यू, उनकी लोडिंग या उनका वेट ज्यादा होगा डेटा वेरिएशन में। यानी कि we can select X Y Z from here. क्यों? क्योंकि वो एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट पे जा रहे हैं। टेबल और डेप्थ का इतना चक्कर नहीं है इस डेटा में। We can ignore these two features. That's how dimensionality reduction works with PCA. को समझ आई बात की कि नहीं आई? पीसी वन में कितना रोल है कितने फीचर्स का उसकी बेस पे, और पीसी टू में कितना है उसकी बेस पे वी कैन एक्चुअली सिलेक्ट और reject variables. Okay, I am hopeful कि आपको इसकी समझ आ गई होगी। अगर नहीं आई so we will see this again. आप कहते हैं जीरो को यहाँ पे प्लॉट कर रहे हैं ऑफसेट पे, बिल्कुल उसका व्यू तो अच्छा हो जाएगा, लेकिन ये है कि हमने चेंज देखनी है ना कहाँ से कहाँ पे जा रही है, मतलब वो एक पॉइंट से इधर को उठ के आ जाएगी। <clears throat> देख लें, ये आपको दिखा रही है चेंजेस। वो इस वजह से मैंने वहां पे प्लॉट नहीं किया था because the size of arrows is bigger than the normal one, इस वजह से मैंने माइनस वन और माइनस वन एक्सिस पे किया हुआ था, क्योंकि वो जीरो के साथ खा जाता है फिर चीजों को। और दूसरी बात, अच्छा आप जीरो पे क्यों नहीं प्लॉट करते उसकी रीजन बता देता हूँ, क्योंकि वाई एक्स में नेगेटिव के तरीके में भी चलती हैं चीजें, ठीक है। The values of PC one और the contribution also goes in negative, क्यों जाती है we will see that later on. Okay ठीक है जी, इस वजह से आप चेक कर सकते हैं कि हाई डायमेंशनल डेटा में पीसी वन और पीसी टू में किसकी ज्यादा कंट्रीब्यूशन है, then you can select those variables simply, not more than that. और यहाँ पे मैं सिंपल आपको ये बोलूंगा कि अगर आपको ये क्लियर हो गया दैट्स ग्रेट, अगर नहीं क्लियर हुआ तो इस रिकॉर्डिंग को दोबारा दोबारा जरूर देखिएगा, because you have to find out कि कैसे ये काम चलता है, अदरवाइज आपके लिए मुश्किल होगा। मैं अगर टिप्स वाला ही यहाँ पे डेटा सेट बना के लगा दूं तो मेरे ख्याल से हम पीसी लोडिंग भी चेक कर सकते हैं। No loading PD dot data frame, PCA components T, okay कहाँ पे मसला है, PCA dot components, PCA.
तो ऑलरेडी से चला हुआ है, ठीक हो गया। तो यहाँ पे मैं स्टॉप करता हूँ इसको और।